तो अगर आपके पास भी यह डाउट है कि बोड एक्जामिनेशन से कितने कुशन्स पूछे जाते हैं तो यह वीडियो फ्रेंट्स आपके लिए है और मैं बता दूँ यह बेस्ट वीडियो है आपको बिल्कुल प्रूफ करके बताऊंगा कि इंसी आर्टी से कितने कुशन्स आए हैं कहां से आए हैं चाप्टर बताऊंगा एक्सरसाइस बताऊंगा यार तो पूरी वीडियो देखना पसंद है तो लाइक करके जाना यहां पर मैं कुशन पर लेकर आया हूं आप देख सकते हो यह कुशन पर 2019 का है और यहां पर बता दू एंसी आर्टी से जो है 80 में साथ मांक के कोशन बिल्कुल उठाकर पूच दिये गए तो यह डाउट बिल्कुल मत रखना कि कॉशन काफी कम आते हैं नहीं यार इंसी में से साथ मांक सी कुशन से अगर भूच लिए यानि कि बहुत ज्यादा कुशन पूचे गए और रफ्रेंस बुक के रिलेटेड़ आपने वडियो नहीं देखे तो लिंक दे दूंगा जा कर देख लेना कि कौन से कहा से कहां से आए और मैं आपको रिड़ाओ बताऊंगा डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दोंगा तो यह बात कर लोंगा यह वाला पेपर 2019 का है तो फोड़ा पाटर बट इपर यह जो वह भ से आए हुए हैं और बिल्कुल उठाकर कुछे गया तो यह डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दूँगा वहां से आकर देख लेना तो कुछिन नंबर वन जो है आप अपने साइड बार में देख सकते हो वह चाप्टर फॉर एक एक्जामपल नंबर 16 से पूछ रखा है उसके ब तो इसके बाद कुछन नंबर 7 8 यह सारे दो दो मांके कुछन है 10 12 सारे कुछन और मैं बता दूं कि बहुत सारे कुछिन से जो डाइरेक्टली maximum questions जिसमें हैं जो directly उठाकर सेम भी पूछ दिये गया नंबर भी नहीं चेंज किया गया एक आधे questions ऐसे होंगे जहां थोड़ा number change कर दिया गया जैसे 10 को 15 बना कर पूछ दिया गया मतलब question तो सेम ही है उसके बाद देख लो section C में मैं आपको दिखा रहा हूं question number 13 14 यह सारे NCRT से directly उठाकर पूछे गया है 15 16 17 यार 17 के बाद फिर 18 भी 18 के बाद 19 20 21 अलब लगभग एक question चोड़कर सारे section C के questions जो हैं वह सारे NCRT से उठाकर पूछ दिये गया है उसके बाद देखो तो section D में देखो तो देखो के तो question number 25 26 उसके बाद से 27 तो थियूरम ही पूछ दिया गया है और वह भी दो थियूरम है दोनों और में दे रखे हैं उसके बाद 29 30 यह सारे questions NCRT से हैं जो कि total मिलाकर start mark की होते हैं आप calculate कर लेना जूट नहीं बोल रहा डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दूँगा आप जाकर पेपर डाउनलोड कर लेना और बिल्कुल search करना कि मैंने जो लिखा है वो सही लिखा है कि मैंने chapters लिख रहा कि exercise लिख रहा कि question number लिख रहा है अगर example का number दे रहा है और जाकर देख लेन इस इतने questions आते हैं और अगर कोई भी आपको कहता है कि इतने नहीं आते तो यार यह वीडियो उनको जरूर दिखा देना बहुत-बहुत मेहनत करके मैंने यह वीडियो बनाई है तो उमीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा और बहुत लोगों ने इस वीडियो के request भी